मैं हूं सत्यपुरी और most important Lucent GK series में आप सबका फिर से स्वागत है। तो आप चाहे भारत में किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, railway, ssc, तो ये सीरीज़ आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। लोकसभा की स्थायी समितियां कौन-कौन सी है? व्यापार सलाहकार समिति और विशेषाधिकार समिति। बिल्कुल सही बात है, ये स्थायी समिति है। सदन की बैठक में सदस्यों की अनुपस्थिति पर समिति और प्रकलन समिति, दोनों की दोनों ही अस्थायी समितियां हैं। सरकार के आश्वासन पर समिति और टेबल पर रखे पेपर पर समिति, यानी इसका सही जवाब हो जाएगा डी, यानी उपरोक्त तीनों ही जो हैं लोकसभा की अस्थायी समितियां। इसको याद रखिएगा, प्रीवियस ईयर में पूछा गया प्रश्न है और आपके एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक बुलाने का अधिकार किसके पास होता है? देखिए इसमें दो चीज़ याद रखिएगा कि बुलाने का अधिकार जो है वो राष्ट्रपति के पास होता है, जबकि बैठक की जो है अध्यक्षता जो है वो कौन करता है? वो लोकसभा का अध्यक्ष करता है। लोकसभा का प्रेसिडेंट बोल लीजिए, लोकसभा का अध्यक्ष बोल लीजिए, तो वो जो है बैठक की अध्यक्षता करता है। बुलाता है राष्ट्रपति, लेकिन अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। अगला प्रश्न देख लीजिए, भारत के किस संसद समिति की अध्यक्षता सामान्यतः विपक्ष के एक प्रमुख सदस्य द्वारा की की जाती है? तो कौन सा ऐसा समिति है जो विपक्ष का एक नेता अध्यक्षता करता है? तो कौन सी समिति होगी? लोक लेखा समिति। अभी आपको पता होगा हाल ही में जो एनडीए गवर्नमेंट की सरकार बनी थी तो मल्लिका जो मल्लिकार्जुन जो खड़गे थे वो लोक से लेखा समिति के अध्यक्ष चुने गए थे। हालांकि अभी मल्लिकार्जुन खड़गे को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया। आगे बढ़ते हैं, अधिकतम एंगल भारतीय जिन्हें लोकसभा में मनोनीत किया जा सकता है उनकी संख्या कितनी है? तो उनकी संख्या दो है जिनको लोकसभा में मनोनीत किया जाता है। लोकसभा के सदस्यों की संख्या पाँच सौ बावन होती है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और अभी जो है दो जो है राष्ट्रपति मनोनीत कर सकते हैं एंगल इंडियन को। भारतीय राजनीति में कौन सर्वोच्च होता है? कौन हो सकता है? सुप्रीम कोर्ट, संविधान, संसद या धर्म? तो सुप्रीम होता है संविधान। भारत का जो संविधान है वो सुप्रीम होता है और उसके पास सारी शक्तियां होती हैं और हमें देश को संविधान के अनुसार ही चलाना पड़ता है। भारत के संविधान का अनुच्छेद वन भारत को घोषित करता है। क्या घोषित करता है? तो भारत जो है वो राज्यों का संघ है अनुच्छेद वन के अनुसार। और अगर आप अनुसूची की बात कीजिएगा तो अनुसूची में भी यही बात लिखी है संघ और राज्य के बारे में, प्रथम अनुसूची में भी यही लिखा हुआ है। तो अनुच्छेद वन की बात कीजिए या फिर अनुसूची वन की बात कीजिए, सब में जो है यही बताया गया है कि भारत जो है राज्यों का संघ है, एक फेडरल गवर्नमेंट है, संघीय व्यवस्था है भारत में। भारतीय संसद में शामिल है। भारतीय संसद में कौन शामिल है? अभी हाल ही में एनटीपीसी का एग्जाम हुआ था जो railway का, उसमें ये प्रश्न पूछा गया था भारतीय संसद में क्या क्या शामिल है? तो राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा, ये तीनों ही भारतीय संसद के भाग हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। याद रखिएगा, अच्छा प्रश्न।
संवैधानिक उपचारों के अधिकार को भारतीय संसद का हृदय और आत्मा किसने माना? तो किसने माना संवैधानिक उपचार के अधिकार को? B R Ambedkar. B R Ambedkar ने संवैधानिक उपचारों का अधिकार, इसका मतलब क्या है कि संविधान में संशोधन हो सकता है, संविधान का उपचार किया जा सकता है, यानी संशोधन हो सकता है। अनुच्छेद याद रखेगा, अनुच्छेद जो है ये बत्तीस है, बत्तीस से पैंतीस है, बत्तीस से लेकर पैंतीस तक का जो अनुच्छेद है संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। बी आर अंबेडकर ने इसे संविधान की आत्मा माना। एक और प्रश्न पूछा जाता है कि बी आर अंबेडकर के अनुसार सबसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद कौन सा है, तो वो भी हो जाएगा अनुच्छेद बत्तीस, यानी संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अविश्वास प्रस्ताव को लोकसभा में स्वीकृत होने के लिए कितने लोगों के समर्थन की आवश्यकता होती है? देखिए आप लोग में से बहुत सारे लोगों को इसका जवाब नहीं पता होगा, तो पचास लोगों की आवश्यकता होती है, पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न ये है कि अविश्वास प्रस्ताव जो लोकसभा में पास किया जाता है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और पचास सदस्यों ने अगर साइन कर दिया है तो इसे पास करना मैंडेटरी हो जाता है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। देखिए साइंस का प्रश्न है, पूछ रहा है कि किस खोज के लिए वॉक्समैन को नोबेल पुरस्कार मिला। अभी आपको लग रहा होगा कि क्या ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो यहाँ ध्यान दीजिए कि वॉक्समैन को नोबेल पुरस्कार किसकी खोज के लिए मिला, तो स्ट्रेप्टोमाइसिन। स्ट्रेप्टोमाइसिन समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन ये जो था ये फर्स्ट एंटीडोट था, फर्स्ट एंटीडोट था किसका था, टीबी यानी कि ट्यूबरकुलोसिस का था, तो जिसके लिए इनको जो है नोबेल प्राइज़ मिला। और नोबेल प्राइज़ किस चीज़ के लिए मिला, मेडिसिन के क्षेत्र में, मेडिसिन का नोबेल प्राइज़ मिला स्ट्रेप्टोमाइसिन को मिला, ठीक है। फर्स्ट एंटीडोट था ट्यूबरकुलोसिस या जिसे हम टीबी बोलते हैं शॉर्ट शॉर्ट में। देखिए एक्स किरणों की खोज किसने की थी पूछा जा रहा है, तो एक्स किरणें X ray, X ray, X ray की खोज किस कौन करेगा, रोएंटजेन, रोएंटजेन। एक्स रे से रोएंटजेन याद रख लीजिएगा, हमेशा याद रहेगा। एक्स रे से रोएंटजेन ने एक्स किरणों की खोज की। कब की भाई, तो अट्ठारह सौ पंचानवे में की। ये भी याद रखिएगा, कभी कभी पूछा जा सकता है। हालांकि ये बहुत बार रिपीटेड प्रश्न है कि रोएंटजेन ने एक्स किरणों की खोज की, किसमें की, कैथोड ट्यूब में, कैथोड रे का ट्यूब था तो उसमें एक्स किरणों की खोज की रोएंटजेन ने। देखिए क्या बोल रहा है, यूनेस्को के प्रिक्स जूल्स वर्ने पुरस्कार दूरदर्शन के निम्नलिखित में से किस धारावाहिक को दिया गया। अब देखिए ये क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि ये यूनेस्को का है, तो यूनेस्को का इंपॉर्टेंट हो जाता है। प्रिक्स जूल्स वर्ने पुरस्कार है और दूरदर्शन जो है सरकारी चैनल है तो उससे मिला है, तो ये डबल इंपॉर्टेंट हो जाता है यूनेस्को प्लस सरकारी चैनल के कारण। तो कौन से धारावाहिक को मिला, टर्निंग पॉइंट को मिला था। अब बोलिएगा कि इतना पुराना क्वेश्चन है, तो ये कब मिला था, 1991 में मिला था, लेकिन अभी भी रिलेवेंट है, अभी भी एग्जाम में पूछा गया है ssc में, तो इसलिए आपको करवा रहा हूँ कि 1991 में यूनेस्को का प्रिक्स जूल्स वर्ने पुरस्कार जो है दूरदर्शन के धारावाहिक turning point, turning point, turning point को दिया गया उन्नीस में, याद रखिएगा, आपके एग्जाम में आ सकता है। अच्छा, इतना दूर तक चले आए हैं, मतलब कि वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको अपडेट नहीं मिल पा रहा है तो नीचे एक Telegram group का लिंक दिया है, उसमें जाके जुड़ जाएँ, जिसमें कि दे दिया जाता है कि वीडियो नेक्स्ट कब आएगी। ये देख लीजिए, एक बार पूर्ण अवधि के लिए चुने जाने के बाद एक न्यायाधीश अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितनी अवधि के लिए कार्य करता है, ये पूछ रहा है। तो इंटरनेशनल कोर्ट के बारे में पूछा रहा है, तो पहले जान लीजिए इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। तो हेडक्वार्टर है द हेग में। द हेग कहाँ है भाई? तो ये नीदरलैंड में है। नीदरलैंड में, यूरोपियन कंट्री है नीदरलैंड, तो द हेग नीदरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। दूसरा प्रश्न है कि पंद्रह जज होते हैं, इसमें कितने जज होते हैं? पंद्रह जज, और उनका कार्यकाल क्या होता है यही पूछा रहा, तो नौ वर्ष का कार्यकाल होता है, नौ वर्ष। तो नौ वर्ष आपका सही आंसर हो जाएगा। तो ध्यान दीजिए, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय है द हेग में, पंद्रह जज होते हैं, नौ वर्ष का कार्यकाल होता है। और United Nation United Nation General Assembly plus United Nation Security Council द्वारा जो है इनका कार्य, जजों का कार्यकाल या फिर बोलिए जजों की नियुक्ति की जाती है। मतलब यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल और यूनाइटेड नेशन का ही एक भाग है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। तो यहाँ पे जो भी फैसला होता है वो सर्वमान्य होता है और सबको मानना पड़ता है। राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? देखिए, पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है, तो बहुत आसान प्रश्न है, नागपुर में है। इसको ये भी बोला जाता है N E E R I, National Environmental Engineering Research Institute. तो इसका जो है हेडक्वार्टर हो गया आपका नागपुर में, और ये 1958 में स्थापित किया गया था नागपुर के अंदर, ठीक है, याद रखिएगा। N double E R I का हेडक्वार्टर कहाँ है? नागपुर में। इसका फॉर्म भी आया था अभी कुछ दिन पहले, अच्छी खासी वैकेंसी थी। फीफी पुरस्कार उद्योग में दिया जाता है, तो फीफी पुरस्कार किस में दिया जाता है? फी फी क्या लग रहा है आपको? फी फी पुरस्कार किस में दिया जाएगा? ये इत्र के क्षेत्र में। इत्र मतलब क्या होता है? परफ्यूम। परफ्यूम जो आप लोग लगाते हैं ना कि अभी जो है ये एक्स चल रहा है, कौन कौन सा बहुत सारा परफ्यूम है, तो उसी में ये फीफी पुरस्कार दिया जाता है, याद रखिएगा, परफ्यूम के क्षेत्र में दिया जाता है। देखिए क्या बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक पुस्तक डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन द्वारा लिखी गई थी? तो कौन सी एक पुस्तक लिखी गई थी? तो ये थी कामायनी नहीं थी, चिदम्बरा भी नहीं थी, ये तो दूसरी थी, तो सत सतरंगिनी लिखी गई थी डॉक्टर हर्षवर्धन राय द्वारा सतरंगिनी पुस्तक लिखी गई थी। और हर्षवर्धन हर्ष हरिवंश राय जो है वो अमिताभ बच्चन के पिता हैं, पिता थे एक्चुअली, एक्सपायर हो गए हैं। तो सतरंगिनी पुस्तक हरिवंश राय बच्चन ने लिखी थी। अब देखिए क्या है कि भारत में प्रसिद्ध लैगून झील कौन सी है, उसके बारे में पूछा जा रहा है। तो जो चिल्का झील है ना, ये प्रसिद्ध लैगून झील है, भारत की प्रसिद्ध लैगून झील, याद रखिएगा चिल्का झील है। कहाँ पे है? तो पुरी जो है, पुरी का एरिया है, खुदरा खुदरा का जो एरिया है, ये एरिया में है स्थित। कहाँ पे? उड़ीसा में। उड़ीसा में पुरी और खुदरिया के एरिया में स्थित है लैगून झील है चिल्का। पुलीकट आपने नाम सुना होगा। अब पुलीकट जो होता है वो बॉर्डर पे हो जाता है, यानी आंध्रा के बॉर्डर पे, आंध्रा और आपका उड़ीसा के बॉर्डर पे स्थित है पुलीकट, ठीक है। और चिल्का जो है लैगून झील है और ये पूरी तरह से उड़ीसा में ही स्थित है, पूछा जाता है, दोनों ही प्रश्न को याद रखिएगा।
मानवाधिकार दिवस हर वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो किस दिन मनाया जाता है? देखिए यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसकी शुरुआत की, ठीक है। और आप ये कर सकते हैं कि U D U D H R पूछा जाता है, universal declaration of human rights U D H R के अनुसार जो है 10 दिसंबर 1948 से को यूनाइटेड नेशन ने मानवाधिकार दिवस की शुरुआत की। तो याद रखिएगा 10 दिसंबर, 10 दिसंबर आने वाला है और 1948 में इसकी शुरुआत हुई। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है। विज्ञान का प्रश्न है, पूछ रहा है आइसोटोन में हमेशा होता है। तो आइसोटोन में हमेशा क्या होता है? तो आइसो नाम पे ध्यान दीजिए, हमेशा याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होएगा। आइसोटोन देखिए लास्ट में क्या लगा है, टोन, तो टोन से बन गया न्यूट्रॉन। तो आइसोटोन में समान संख्या में न्यूट्रॉन होता है। और पूछेगा आइसोबार में क्या होता है, आइसोबार, आइसोबार में क्या होता है, बार मतलब क्या हो गया, भार, तो समान भार होता है आइसोबार में, ठीक है। और एक होता है समस्थानिक, समस्थानिक जो होता है, समस्थानिक, समस्थानिक, समस्थानिक का क्या होता है, एक ही परमाणु क्रमांक तथा भिन्न भिन्न परमाणु क्रमांक, मतलब कि उसका एटॉमिक जो नंबर है, एटॉमिक नंबर जो है वो समान हो जाएगा समस्थानिक में, जिसको आइसोटोप कहते हैं, आइसोटोप, ठीक है। तो आइसोटोप में जो है नंबर आपका जो है परमाणु क्रमांक जिसको बोल लीजिए वो समान रहता है, आइसोबार में भार समान रहता है और आइसोटोन में आपका न्यूट्रॉन समान रहता है, तीनों को याद रखेगा। अच्छा देखिए यहाँ पे एक चीज़ और समझिए कि समस्थानिक से हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो हाइड्रोजन, ठीक है, ड्यूटेरियम और ट्रिटेरियम जो है इसका एग्जाम्पल है, हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम और ट्रिटेरियम समस्थानिक का एग्जाम्पल है। आइसोबार का भी पूछा जाता है, आइसोटोन का उतना नहीं आता है, आइसोबार का पूछा जाता है। तो याद रखिएगा कि आर्गन जो है, आर्गन आपका पोटेशियम और कैल्शियम, ये जो है इसमें क्या होता है कि अट्ठा आपका 40 सब में 40 का 40 एटॉमिक वेट होता है, मतलब परमाणु भार 40 रहता है आर्गन का भी, पोटेशियम का भी और कैल्शियम का भी। तो आइसोबार हो गया और आइसोटोन तो बता ही दिया समान न्यूट्रॉन, और समस्थानिक हो गया हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम, तीनों याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न था। देखिए चोल राजवंश के उभरते एक महत्वपूर्ण शासक था। चोल राजवंश का महत्वपूर्ण शासक कौन था? तो राजा राज चोला। इसने बहुत सारे मंदिरों का भी निर्माण किया था राजा राज चोला ने। तो तमिलनाडु के एरिया में इसके बहुत सारे मंदिर हैं, तो याद रखिएगा चोल राजवंश का महत्वपूर्ण शासक था राजा राज चोला। चोल राजवंश जो थे नाव में जो है समुद्री वाहनों में बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे। यूनेस्को विश्व विरासत स्थल हम्पी किस राज्य में स्थित है? तो हम्पी कहाँ, आसान प्रश्न, कर्नाटक में स्थित है। हम्पी जो है, हम्पी का मंदिर है वहाँ पे कर्नाटक राज्य में स्थित है, आपको याद होना चाहिए। भारत में रेपो रेट कौन निर्धारित करता है, कौन करेगा? तो ये आरबीआई करता है, यानी कि रिजर्व बैंक आरबीआई। अच्छा रेपो रेट क्या है पूछिएगा, तो रेपो रेट क्या है, जिस मान लीजिए एसबीआई है तो जिस रेट पे बैंक जो है ना आरबीआई से ऋण लेता है, आरबीआई उसको जो ऋण देता है वो होता है रेपो रेट। अच्छा इसका उल्टा जो है, अगर आरबीआई जो है एसबीआई से ऋण लेगा, मतलब बड़ा बैंक जो है रिजर्व बैंक जो है छोटे बैंक से लेगा, तो इसको रिवर्स रेपो रेट बोलेंगे। इसको रेपो रेट और इसको रिवर्स रेपो रेट बोलते हैं। और रेपो रेट हमेशा जो है ना वो ज़्यादा रहता है रिवर्स रेपो रेट के, रेपो रेट हमेशा ज़्यादा रहता है रिवर्स रेपो रेट के, ये भी आपको याद रखना है, पूछा जाता है।
निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक सलमान खुर्शीद द्वारा नहीं लिखी गई थी? लिखी गई थी नहीं पूछा, नहीं लिखी गई थी कौन सी? तो देखिए ये है at home in India the Muslim saga Salman Khurshid ने लिखा है। सन्स ऑफ बाबर नाम से ही पता चल रहा है सलमान खुर्शीद ने लिखा। The other side of mountain ये भी सलमान खुर्शीद ने लिखा। एन एरा ऑफ डार्कनेस बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण पुस्तक है, किसने लिखा है? शशि थरूर ने लिखा है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, Shashi Tharoor an era of darkness के रचयिता हैं। पाकिस्तान के गुरुद्वारा साहिब गुरुद्वारा साहिब और पंजाब जिले के डेरा बाबा नानक गुरुद्वारा को जोड़ने वाले करतारपुर कॉरिडोर का उद्घाटन किसने किया? इसमें आपको दो तीन प्रश्न मिल जा रहा है। पहला तो पाकिस्तान में गुरुद्वारा साहिब है, ठीक है, और पंजाब में डेरा बाबा नानक गुरुद्वारा था और करतारपुर कॉरिडोर से इनको जोड़ा गया, तो ये अपने आप में एक प्रश्न है, याद रखिएगा। नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया था। अरुक घाटी एक हिल स्टेशन और घाटी क्षेत्र है या किस राज्य में स्थित है? तो ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश जो है अभी तेलंगाना से अलग हो गया है, अलग राज्य बना है। अमरावती जो है इसकी नई राजधानी है। साथ ही साथ अमरावती का जो है आपका हाई कोर्ट देश का सबसे नया हाई कोर्ट है अमरावती, याद रखिएगा। अमरावती जो है आपका तेलंगाना की, ये आंध्र प्रदेश की राजधानी हो गई है और तेलंगाना की हैदराबाद। पहले अंग्रेजी राजदूत के रूप में सर थॉमस रो किस मुगल सम्राट के दरबार में सूरत पहुंचे थे? तो किसके दरबार में पूछे थे सर सर थॉमस रो? तो वो जो थे ना वो जहांगीर कहाँ गए, जहांगीर के दरबार में पूछे थे सर थॉमस रो, जहांगीर के दरबार में पूछे थे। और ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि मुगलिया दरबार में आने वाला पहला यूरोपीय या पहला अंग्रेज कौन था? तो सर थॉमस रो था। अच्छा, ये पूछेगा कि भारत आने वाला पहला यूरोपीय कौन था? तो पुर्तगाली था, पहला यूरोपीय। लेकिन मुगलिया दरबार में आने वाला पहला था सर थॉमस रो और वो एक अंग्रेज था, ठीक है। और पुर्तगाली सबसे पहले आया था, चौदह सौ अंठानवे में आ गया था वास्को डी गामा, ठीक है। और जबकि ये जो है आपका मुगल सम्राट, ये तो पंद्रह सौ छब्बीस से ही शुरू हुआ था। अगला प्रश्न देख लीजिए, सांची स्तूप निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? आसान प्रश्न, कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। किसने बनाया सांची स्तूप को? अशोक ने बनाया। और ये इसका संबंध किससे है सांची का स्तूप का? तो इसको बुद्ध से। बुद्ध भगवान जब मर गए थे ना तो उनकी अस्थियों को सांची के स्तूप में रखा गया था, ठीक है। और अशोक से भी याद रखिएगा। तो ये आज का आखिरी प्रश्न था, कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। आपसे जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।